तो ये आईआईटी जेईई एडवांस का क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन में क्या है, ये है सिमेट्रिकल स्टार एंड ये सिमेट्रिकल स्टार जैसा कंडक्टिंग लूप है, इसमें से करंट जा रहा है आई। तो we have to find out magnetic field, total magnetic field at the center of the star. And दो जो वर्टाइसेस है, कोई भी दो वर्टाइसेस स्टार का, distance between them is how much, 4a। तो सिमेट्रिक स्टार कैसा रहता है, तो सिमेट्रिक स्टार रहता है ऐसा। तो क्या फाइंड आउट करना है यहाँ पे, मैग्नेटिक फील्ड फाइंड आउट करना है। ये क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। तो सिमेट्रिक स्टार कैसा सर रहता है, तो सिमेट्रिक स्टार में यहाँ पे जो एंगल रहता है, ये एंगल रहता है 60 पूरा एंगल, और ये हाफ एंगल रहता है 30। तो ये एंगल 30 रहता है, ये एंगल 30 रहता है हर एक जगह पे। सिमेट्रिकल स्टार का ये प्रॉपर्टी रहता है। अगर ये पूरा डिस्टेंस 4a है यहाँ से यहाँ, तो ये डिस्टेंस रहता है 2a from this point to the base of the triangle. फिर ये रहता है ए, फिर ये ए रहता है, फिर ये भी ए रहता है और ये भी ए रहता है, ऐसा रहता है 4a। ठीक है, तो we will find out magnetic field at this point because of this conductor. ये जो एक सिंगल कंडक्टर है, finite conductor, because of this यहाँ पे हम लोग मैग्नेटिक फील्ड फाइंड आउट करेंगे। मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन कैसा रहेगा, तो direction of magnetic field will be, current is in this direction, तो magnetic field will be cross. तो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड रहेगा क्रॉस। ठीक है, ओके। तो मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे कितना रहेगा, उसका मैग्नीट्यूड कैसे फाइंड आउट करना है, तो फॉर्मूला क्या रहता है, तो फॉर्मूला रहता है ऐसा, mu naught upon four pi I upon R. R मतलब distance of the conductor from the point. तो ये पॉइंट से कंडक्टर का डिस्टेंस कैसे फाइंड आउट करना रहता है, तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस चाहिए रहता है। तो कंडक्टर को फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड डायरेक्शन में एक्सटेंड करने का, कंडक्टर को फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड डायरेक्शन में एक्सटेंड करने का, ठीक है। और फिर यहाँ से यहाँ पे जाने का परपेंडिकुलर, तो ये रहता है डिस्टेंस are रहता है। कंडक्टर को फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड डायरेक्शन में एक्सटेंड करने का और यहाँ से कंडक्टर पे जाने का परपेंडिकुलर, तो ये रहता है डिस्टेंस, परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो ये कितना रहता है, ये डिस्टेंस है 2a, this distance is 2a, this is 90, this is 30, therefore this is 60। तो अगर ये 60 है तो आर कितना रहेगा, 2a cos 60। R will be how much, 2a cos 60। तो R is 2a cos 60, ठीक है। Then into, into क्या रहता है, sine of phi one plus sine of phi two.
ठीक है, sine of phi one plus sine of phi two. तो फाई वन फाई टू क्या रहता है, एंगल्स रहता है। कैसे, कैसे फाइंड आउट करने का, तो जहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड फाइंड आउट करना है वहाँ से कंडक्टर के एंड पॉइंट्स को कनेक्ट करने का। जहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड फाइंड आउट करना है वहाँ से कंडक्टर के एंड पॉइंट्स को कनेक्ट करने का। तो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस और एक एंड पॉइंट को कनेक्ट किया है, इसमें से एंगल रहता है फाई वन। ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस और एक एंड पॉइंट, इनके बीच का एंगल रहता है फाई वन। अब ये उल्टा आ गया इसलिए माइनस। अगर ये यहाँ पे कंडक्टर एंड होता था, कंडक्टर अगर यहाँ पे एंड होता है तो ये एंगल पॉजिटिव आता है। कंडक्टर अगर ये परपेंडिकुलर के अंदर एंड होता है तो ये फाई वन क्या आता है, निगेटिव आता है। तो ये फाई वन कितना आएगा, तो ये एंगल आता है थर्टी, तो यहाँ पे आता है माइनस थर्टी। ये एंगल कितना आता है, तो ये एंगल आता है थर्टी आता है। थर्टी कैसे आता है, तो यहाँ पे ये कनेक्ट किया मैंने, यहाँ पे ये कनेक्ट किया, तो ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल एग्जैक्टली सेम रहता है, कॉन्ग्रुएंट रहता है। ये वाला ट्रायंगल एंड ये वाला ट्रायंगल सेम रहता है। तो यहाँ पे भी एंगल सिक्सटी है, ये पूरा एंगल भी सिक्सटी है, पूरा एंटायर एंगल। तो एंटायर एंगल सिक्सटी है, तो इसमें से बराबर ये हाफ एंगल आता है, तो ये एंगल आता है थर्टी, तो फाइव वन आता है थर्टी। अगर नीचे है तो प्लस थर्टी लेने का, ऊपर है इसके तो माइनस थर्टी लेने का। तो ये फाइव वन आता है माइनस थर्टी। फिर ये पॉइंट से कंडक्टर के सेकेंड एंड पॉइंट को कनेक्ट करने का, तो ये रहता है सेकेंड एंगल, ये परपेंडिकुलर लाइन से ये, तो ये रहता है फाइव टू, और फाइव टू रहता है सिक्सटी। ये वाला एंगल कितना है, ये वाला एंगल है सिक्सटी, ये थर्टी है, ये नाइन्टी है, तो ये सिक्सटी आता है। तो ये एंगल आता है पूरा सिक्सटी, फाइव टू, और फाइव वन कितना आता है माइनस थर्टी। ठीक है, तो फाइव वन को पुट करने का यहाँ पे माइनस थर्टी और फाइव टू को पुट करने का सिक्सटी। ठीक है, तो this is the magnetic field because of the one conductor, one finite conductor. ऐसा यहाँ पे कितना कंडक्टर्स है, तो ऐसा यहाँ पे है one two three four five six, this six and this six, so total there are twelve conductors. तो ये सब कंडक्टर्स एग्जैक्टली सिमेट्रिकली है, तो टोटल मैग्नेटिक फील्ड सेंटर पे आता है इसका ट्वेल्व टाइम्स। तो ये आंसर है, एक कंडक्टर का मैग्नेटिक फील्ड इंटू ट्वेल्व, तो ये है magnetic field at the centre of the star.
ठीक है, तो यही आंसर है। उसके बाद ये माइनस थर्टी क्यों है ये मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ, अगर तुम लोगों को अंडरस्टैंड नहीं हुआ तो देखो यहाँ पे, तो समझो यहाँ पे एक कंडक्टर है and at this point we are finding out magnetic field. तो इधर से ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, फिर एंड पॉइंट को कनेक्ट करने का, ये एंड पॉइंट को कनेक्ट करने का। तो यहाँ पे जो एंगल रहता है वो रहता है समझो फाइव टू रहता है, और यहाँ पे जो एंगल रहता है वो फाइव वन रहता है। ये फाइव वन और ये फाइव टू दोनों पॉजिटिव रहेगा इस केस में। जैसे मैं कंडक्टर, ठीक है इसको रहने दो अभी, जैसे मैं कंडक्टर स्मॉल करता हूँ तो ये जो फाइव वन है यहाँ पे थोड़ा सा छोटा हो जाता है। तो पहले फाइव वन यहाँ से यहाँ तक था, अब फाइव वन यहाँ से यहाँ तक हो गया, तो फाइव वन क्या हो गया, स्मॉल हो गया। ठीक है, अभी और कंडक्टर को मैंने छोटा किया तो फाइव वन क्या होता है, और छोटा होता है। कंडक्टर को यहाँ परपेंडिकुलर लाइन तक लाया तो कंडक्टर को मैंने परपेंडिकुलर लाइन तक ही लाया तो फाइव वन कितना होता है, नीचे का एंगल जो फाइव वन है वो अभी होता है जीरो। अब इसके ऊपर कंडक्टर अगर एंड होता है तो फिर ये फाइव वन लेने का और फाइव वन को लेना पड़ता है फिर माइनस। अगर ये परपेंडिकुलर जो डिस्टेंस है इसके नीचे अगर कंडक्टर एंड होता है तो फाइव वन आता है प्लस, अगर इसके ऊपर कंडक्टर एंड होता है तो फाइव वन लेना पड़ता है माइनस। तो ये जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है इसके नीचे कंडक्टर एंड होता है तो फाइव वन प्लस लेने का, वैसा नहीं हो रहा, इसके ऊपर एंड हो रहा है तो इसलिए फाइव वन लेना पड़ता है माइनस थर्टी, तो इसलिए ऐसा आता है। और फिर ट्वेल्व से डिवाइड, अ, मल्टीप्लाई किया तो आंसर आता है करेक्ट। ठीक है।